नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका आधर सिकरी में एजुकेशन चैनल पे फ्रेंट्स हिंदी यूपी पीसेस के आरो में जो हिंदी सर्जेक्ट है वो बहुत जादे मादपोड़ों उससे भी कोशन आते हैं हिंदी में बहुत जादे कोशन आते हैं आपके चैप्टर विसेसर और विसेस से यानि आपके सामने कोशन देदेगा उदाहर सुरुख कि सीता सुंदर है इसमें सुंदर क्या है विसेसर है या विसेसर है और विसेसर है तो कौन सा विसेसर है विसेसर का कौन सा भ्यद है इस के question आपको आरों में देखने को बहुत जादे मिलते हैं तिन चार question तो आते ही आते हैं तो चलिए एक question उठाते हैं या फिर पहले परिभासा की बात करने ते हैं कि आगि विसेसर विसेसर क्या होता है फिर उदाहर सुरुख हम सभी चीजों को समझेंगे देखे एक्जामपल से इसलिए समझाने की कोशिस की दानेगे क्योंकि एक्जामपल से चीजें आपको याद रहती हैं परिभासा रटाने से कुछ नहीं होगा आप इंटर तक ग्रेजुशन तक रटते ही आयां तो रटने से कुछ नहीं होगा ठीक है तो विसेशन मतलब होता है गुड या फिर विसेशता ठीक है कुछ किसी के अंदर कुछ इष्ट्रा होदा तो क्या हो उसकी एक्टिविटी है या फिर उसका एक इष्ट्रा गुड है अलग उसकी विसेशता है ठीक है जैसे मालिजे आपकी लड़की सुंदर है तो आपकी जाओ यहां पर हो जाएगा तो सर्वनाम हो जागा ठीक है तो संग्या या सर्वनाम की विशेस्ता को व्यक्त करने वाले सब्द को विशेसर कहते हैं उदाहरण स्वरू सीता सुंदर है संग्या या सर्वनाम तो संग्या सीता की विसेस्ता को व्यक्त करने वाले व्यक्त कर रहा है विसेस्ता इसकी सीता की सुंदर तो सुंदर ही सीता की यारी संग्या की विसेस्ता व्यक्त कर रहा है तो यही विसेस्द है तो सिता सुन्दर इसमें जो सुन्दर है ये विसेशड है, यानि ये विसेश गुड है, विसेशता है सीता की, तो सीता सुन्दर है सब्द में विसेशड है सुन्दर, इस प्रकार के कोशन देखने को मिलते हैं, तो विसेशड की परिभासा की संग्या या सरुनाम की विसेश विसयस्ता व्यक्त होती है। फिर से बोल देता हूँ, विसयसर के माद्यम से जिसकी विसयस्ता व्यक्त होती है, उसे ही विसयश ही कहते हैं। यहां पे विशेषण हो गया, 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 यहां पे विशेषण हो गय मोहन कौन सा बच्चा है कौन सा क्या बच्चा है तो सरार्थी भुड़ोगे क्या कौन से आपका दिख रहा है कि सरार्थी दिखा रहा है यहां पर क्वालिटी की बात हो रहे है विसेशता की बात हो रहे है लेकिन क्या है वो बच्चा है न मोहन सरार्थी बच्चा है तो यहा प्रशांत सुन्दर बालक है, तो बालक जो हो जाएगा, वो विसेश हो जाएगा, गीता अच्छी लड़की है, तो लड़की जो हो जाएगा, वो विसेश हो जाएगा, तो साइद अब क्लियर हो गया होगा, फिर से बोल देता हूँ, मुहन सराथी बच्चा, इसमें बच्च आप दो फिसेज सेया वी परिवादा की बात करें तो विसेशड के माद्यम से जिसकी विसेशता तो होती है उसे विसेश से कहते है। संग्या सर्वनाम की बात नहीं कर रहा है सिए आप यहां पर मोहन पर नहीं देखेंगे कह रहा है वही परिबासा में कि विसेशर के माध्यम से जिसकी विसेशता बैकत होती है जैसे उजहार की बात की गीता अच्छी लड़की है तो गीता तो संग्या सर्वनाम में आगया उसको देखना ही नहीं है अच्छी quality की बात होगी यानि विसेसर की बात होगी लेकिन लड़की है वो होगया विसेसर अब बात करते हैं विसेशण के प्रकार की यानि विसेशण के भेद की तो विसेशण के चार भेद होते हैं परिमाडवाचक, सर्वनामी वाचक, गुडवाचक और संख्या वाचक हलाकि इसके परिभासाएं हैं लेकिन हम परिभासाओं को समझने के लिए उदार को पहले देखते हैं परिमार वाचक यानि जिसमें मात्रा की बात हो रही हो जिसमें क्वांटिटी की बात हो रही हो तो परिमारवाचक में मात्रा या संख्या आता है तो मेरी गाय बहुत दूद देती है तो बहुत जो हो गया इस संटेंस में ये परिमारवाचक विस्येसर को दर्शा आ रहा है कोशन में ऐसे ही पूछेगा कोशन में ये नहीं पूछेगा या फिर संख्या दी गई हो, तो वो परिमाडवाचक कहलाता है, या वो सब परिमाडवाचक कहलाता है, तो मात्रा और संख्या, तो यहाँ पे बहुत जो है, मात्रा को दर्स आता है, तो परिमाडवाचक कहलाता है, सर्वनाम यह वाचक, सर्वनाम तो आप समझ रहे होंगे, संग्या सर्वनाम परिवासा में ही देखे थे, तो यहां पर संग्या सर्वनाम होता है, तो आपकी पुस्तक मिली, आपकी जो किसकी मिली, जैसे राम घर जाता है, तो कौन जाता है, कौन किसकी, क्या, कौन किसकी, यह प्रकार के जो कोर्शन होते हैं, यह संग्या और सर्वना तो आपकी पुस्तक मेली आपकी जो है यह सर्वनाम है ठीक है अब बात करते हैं गुडवाचक समझाने की ज़रूत नहीं बहुत ही जी है गुड़ यानि जिसमें गुड़दास आए जा रहा हो विसेस्ता बताई जाने है राजेस सांत लड़का है सांत गुड़ है तो अब बात करते हैं संख्या वाचक वे दोनों कहां गएं संख्या से हम समझ रहे होंगे अकलब एक दो तीन चार इस तरह की संख्या आए तो वो संख्या वाचक होते हैं तो एक्जांपल कर आए कि वे दोनों कहां गएं तो एक्जांपल में संख्या है मतलब पर आया जो वे वे दोनों कहा गएं, वे दोनों ये दोनों संख्या है, तो संख्या वाचक में जो वे दोनों आए, वो संख्या वाचक में चले गए, इस प्रकार वे दोनों संख्या वाचक विसेसर कहलाते हैं, उदार सुरुप और भी देखें, तो विद्याले में 50 छात्र हैं, विद्याल जाम वाचक, गुडबाचक और संक्यावाचक इसको हमने उदार सवर्व देख लिया अब देखते हैं और सारे उदार उदारण उसमें क्या क्या चीजे देखने को मिलती है जैसे रमेज की पुष्टक ठीक है रमेज की पुष्टक पुरानी है तो बताना है इसमें पुस्तक जिस तरह एक्जाम में पुस्ते हैं उस प्रकार हम सौल्द करने के कोजिस करते हैं रमेज की पुस्तक पुरानी है तो बताईए पुस्तक में कौन सा विसेशड है आपको बताना है कि पुस्तक में क्या है विसेश है और विसेश है तो कौन सा है तो देखिए रमेश की पुस्तक पुरानी है तो पुस्तक विसेश से है जैसे हमें देखाता मुहन सरार्ती बच्चा है पुरानी तो उसके गुड़ हो गई ना पुरानी नया खराब ये गुड जो होता है, लेकिन गुर्ट कि बात हो रहे हूं तो पुंस्तख के गुर्ट के बात हो रहे हैं। जिसके बुषष हो जिसके बुषकता की बात हो वो विशेष्य होता है। तो पुंस्तख यह बात कर रहेखा है।给 oliTrist जो होता वो संकेत होता है हम किसी की बात करें ना जैसे हम कहा रहा है कि आप तो हम संकेत कर रहा है कि आप के उपद तो ये है उस जो है ये संकेत वाचक एक और होता है विसेसर के प्रकार में संकेत वाचक विसेसर तो उस जो है कि संकेत वाचक विसेसर में आता है, विसेसर में लेकिन संकेत वाचक, अगला उधार, यह चादी खोटी सी दिखती है, तो खोटी सी जो है, यह क्या है, यह खोटी सी यह कौन सा विसेसर है, तो देखिए खोटी सी जो है, यह गुडवाचक है, तो कि चादी की क्वालिटी की बाग कर रहा है अच्छी है, बुरी है, खोटी है, गंदी है, तो ये जो होते हैं, ये विसेसड होते हैं, गुड़ होते हैं, तो ये जो है, गुडवाचक विसेसड है, जैसे राजे सांत लगा है, तो सांत गुड़ हो गया, तो इसी परकार खोटी सी चादी का गुड़ हो गया, तो खोटी कौन , सरव नाम को धर्साथ नौकर नहीं है कौन नौकर नहींस वहास सरवणाम वाचक विशेषड है सरवणाम वाचक विशेषड होता है विसेसर के वेद में आपने देखा था दूसरे नमबर पर सरवनाम वाचक तो वह जो है, यह सरवनाम वाचक विसेसर है तो इस प्रकार की कोश्चन विसेसर देखने को मिलते हैं तो यह थी आपके लिए हिंदी का एक वीडियो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो, समझने में आपको असानी होगी देखिए इसे भी जी लोग समझाते हैं असान नहीं है लेकिन इसे जी और कुछ हो नहीं सकता क्योंकि मैंने उदार के सुरुप आपको समझाने की कोशिस की जितना मुझे आया मैंने आपके सामने प्रजेंट किया वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और हम हिंदी के बहुत सारे परियावाची विलोम सभी से सब्बंदित वीडियो लेकर आएंगे मिलते हैं अगले वीडियो में जैनल वंदे मात्रम